नमस्कार, मैं Brij mohan suri स्वागत कर रहा हूं आपका आपके इस चैनल में। आज हम बात करेंगे आज के उपाय की, यानी 31 मार्च 2019 को क्या करना है। आज रात को, आज रात को क्योंकि आज एकादशी है, तो आज रात को आपने ये एक काम जरूर करना है जो मैं अभी बताने वाला हूँ। दो लौंग ले लीजिए, दो लौंग ले लीजिए, सरसों का तेल ले लीजिए, दो लौंग उसमें डालकर रात के वक्त जब चंद्रमा आपको दृष्टिगोचर हो जाएं, उदय हो जाएं, उसके बाद आप वह ज्योत अपने निवास में जला दीजिए। ये जरूर करना है। इससे पहले मैंने पूरे दिन का दीपक बताया था, वो अलग था। ये जो है ये आपने रात के वक्त करना है, सिर्फ रात को। और छोटा सा दीपक कोई भी, और ये सिर्फ आटे का दीपक होगा। आटे का दीपक बनाइए और उसको जला दीजिए। इससे कैसे पूर्ण रूप से शक्तियाँ आपको प्राप्त होंगी। और एकादशी का जो पूरा वाइब्रेशन होता है वो इस दीपक के द्वारा आपके निवास में आमंत्रित किया जाता है। जैसे दीपावली को हम दीपक जलाते हैं, यह उसी प्रकार का एक दीपक है, परंतु ये दीपक आपने अपने निवास के अंदर जलाना है। अंदर मतलब घर के अंदर कहीं भी, पूजा रूम में, लॉबी में, रूम में, जहां आपको सही लगता है वहां जला दीजिए। और कोशिश कीजिए कम से कम तेल हो ताकि ये जल्दी अस्त हो जाए। ये जलाइए, इससे आपको बहुत अधिक शक्तियां मिलने वाली हैं। और मैं आप जहाँ आपको बताना चाहता हूँ कि प्रतिदिन जो मैं उपाय बताता हूँ आप वो ज़रूर किया करें। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी ज़िंदगियाँ बदल रही हैं। अभी तक करीब मुझे दस हज़ार लोगों के मैसेज आ चुके हैं जिनकी ज़िंदगी बदल चुकी है। आप हिसाब लगा लीजिए कि कितने लोग इस उपाय को करते होंगे। तो आप ज़रूर ये उपाय प्रतिदिन कीजिए और दूसरे लोगों को भी बताइए, अपने रिश्तेदारों को बताइए, दोस्तों को बताइए, ताकि वो ये उपाय किया करें और उनको लाभ मिले, क्योंकि इसमें कोई खर्चा भी नहीं है, बहुत सिंपल उपाय होते हैं। तो अब मैं इजाज़त चाहूँगा। यदि आपका कोई सवाल है, यदि आप जन्म पत्री दिखाना चाहते हैं, क्योंकि जन्म पत्री में बहुत सारा हमारा जो उपाय छिपा रहता है, हमारी ज़िंदगी के विकास, धन दौलत, तकलीफ, सभी के उपाय जन्म पत्री में होते हैं। यदि कुंडली में कोई योग है तब भी उसमें छिपा है, तो ज़रूरी होता है कि कोई योग्य ज्योतिषाचार्य उसे देखे। यदि आप जन्म पत्री दिखाना चाहते हैं तब भी व्हाट्सएप कीजिए, उसकी फ़ीस होती है, जो फ़ीस हम गरीबों के लिए इस्तेमाल करते हैं, तो वो विषय अलग है। व्हाट्सएप करेंगे तो आपको जवाब मिल जाएगा।
इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें यदि आप चाहते हैं कि ऐसी वीडियो आपको मिलती रहे, और यदि वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें। तो अब मैं इजाज़त चाहूँगा। नमस्कार, खुश रहिए और अपना ध्यान रखिए।